कि ऐगुं को आज को आज में वनारे हैं इंस्टिन कलीजी पाकिस्तानी इस्टाइग तो यहां पर फाने के लिए एनने के लिए दिन योगर्ट दही Aleid चिछी पूद्ध चुत्स इलिएक दिन देर उगने 1 गेच त्दाइड हेस्त वर्दी यहांपर मैंने 2 वान टी स्पून गरम मसाला पाउडर ले है वान टी स्पून ब्लाक पेपर पाउडर है वान टी स्पून कसूरी मेती है और यहाँ पर मैंने लाल कुटीवी मिर्चे लेवी है भुनीवी तो यहाँ पर यह भी वान टी स्पून है और यहाँ पर zeera powder है वो भी 1 teaspoon है बुनावा कुटावा zeera है तो चलिए से बनाना स्टार्ट करते है बहुत ही easy है तो यहाँ पर देखें सबसे पहले हमें करना क्या होगा यह जो मैंने कलीजी है तो अभी देखें कलीजी में मैं दही मिला दूगी सारी चीजे हमें मिला देन ही है और इसके अंदर मिलाने के बाद में इसको एक लीस 15 से 20 मिनट के लिए हमें इसको साइड में रख देना है कि अब बिला एक यह देखिये ऑग्राद आखे की अब हो जाधा तर पाकिस्तानी लोग इसको नान के साथ में और तंदूरी रोटी के साथ में इसको खाते हैं यहां पर गरम मसाला और सौल चली आएगा और इसे मैं अच्छे से मिक्स करूंगी और इसके अंदर अराउंड वन टेबल स्पून के करीब में थोड़ा सा ओइल एड करेंगे और इसमें लेमन जूस भी जाएगा इसके अंदर और इसे मैं अच्छे से मिक्स कर लेती हूँ और ऐसी जैसे किसी ने मुझे सजेस्ट किया है तो यह मेरे हस्बन के फ्रेंड है जो शेफ है उन्होंने बुला कि काफी चीज़े बनाते हैं बहुत अच्छी रहती है लेकिन बताते नहीं है कि इसको किस तरीके से अगर सही से explain करोगे तो चायनल आगे अच्छे से बढ़ेगा तो ठीक है सही बात है मेरी गलती कुछ होती है तो चलो मैं मान लेती हूँ कि हाँ मेरी गलती है तो फिर अगर आप लोगों को ऐसा लगते है कि और कुछ improvement मुझे करना चाहिए तो मुझे comment में आप बता दो कि क क्या करना चाहिए अभी तो फिलाल इसको मैं अच्छे से mix कर लेती हूँ और mix करने के बाद में इसे में फ्रीज में रख दूँगी at least 15 मिनट के लिए यहां भी देखिए मैंने 1 टीबल स्पून ओई ले लिया है और अभी मैंने यह दिखिए यह मैंने 15 मिनट से रखा था में अभी मैंने फ्रीज में निकाल लिया न्यकूं तो क्या करें इसको आप हमेशा इस तरीके से अच्छे से मसाला लगा कर आप इसको कब नेसके घर को यह सबकिनी आपकूड एक कर दो आशोरो difडियों सबकिक किसा को डरीके में अब अब क्या करना है subscribe अब थेट अब 1 आट ऐसा करना है अभी fry करते हैं तो अभी मैं क्या करूंगी बस इसे मैं अच्छे से cook होने दूंगी और cook भी हमें जो कलीजी है उसे हमें जाधा cook नहीं करना है कलीजी जाधा cook करते तो होती है एकदम हाड हो जाती है तो बस इसे मैं अच्छे से एक बार mix करती हो और इसे मैं fast flame पे 10 minute cook और फिर देखूंगी अगर यह बरोबर है तो फिर मैं gas का flame बंद कर दूंगी अगर नहीं तो देन मैं एक बार चेक करूंगी और पानी और cook करूंगी देखें मैं इसके अंदर पानी बगेरा नहीं डाला है उसको fast flame पे मैं 10 minute तक cook करूंगी और आप भी मैं सजिस्ट करूं किया है और यह अच्छे से cook हो गई पानी बीचे से छोड़ा है अपना कली जीने मैंने इसके अंदर और पानी नहीं डाला है बस मैं इससे कट करके देखूंगी हमें को करना है मेरे साब से तो यह अच्छे से cook हो गई है कट करके देखेंगे और यह देखें मैं आपको दिखाती हूँ यहाँ पर देखें यह देखें मैंने इसको एक कट करके रखा है मैं आपको दिखाती हूँ यह देखें यह आपको इसके अंदर अगर खून नहीं दिख रहा है रेड रेडनेस नहीं दिख रहा है यह अच्छे कोखो गया तो चलिए इसे मैं डिश आउट कर लेती है